इस बात से तो बच्चा बच्चा वाकिफ होगा कि दुबाई में तेल की कीमत काफी सस्ती है। तरह का सोना ही सोना दिखेगा। अब जो कोई भी इंडिया से दुबाई जाता है वह भर भर के सोना अपने साथ लेकर आता है। दुबाई की खूबसूरत और यहां की बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को देखकर हैरान हो जाते हैं। प्रोजेक्ट जो हमेशा से दुनिया भर के लोगों का ध्यान अपनी तरफ खीशते आये हैं। अब वह चाहे बुर्ज कलीफा हो या फिर दुबाई का ये पाम जुमेरा या दुबाई के कुछ बड़े ही वर्ड क्लास प्रोजेक्ट हैं। जिने दुबाई बना पाने में सच्छम रहा है। उसको यहां की सरकार रेगुलेट करती हैं। मतलब की मार्केट में जितना भी सोना उतरता हैं। उसके उपर गोल्ड प्योर्टी हॉलमार्क का टैग लगा होता है। यहां की सरकार इस बात का बड़े ही अच्छे से ध्यान देती हैं। कि सोने की क्वालिटी में जरा से भी कंप्रोमाइस नहीं किया जाए। यहां पर पाय जाने वाले सोने के ऊपर आपको कॉस्ट आफ लेबल और सोना कितना कैरेट का है। यहां सब कुछ मेंशन होता है जो दरसाता है कि यहां पर सोने को कितना ज्यादा वैल्यू दी जाती है। यही वज़ा है कि जो सोना दुबाई में पाया जाता है उसकी चर्चा पूरी दुनिया में होती है। अब जो सवाल आपके दिमाग में सुरू से डगमगा रहा है कि दुबाई के पास इतना सारा सोना आता कहां से है? क्या इनके पास तेल की तरह गोल्ड रिजर मौजूद है? जी नहीं, अब ज़रा आप सूचे कि दुबाई एक रेगिस्तान है और इस बंजर रेगिस्तान म आपको सोना तो दूर की बाद चान्दी भी नहीं मिलने वाला? अब या सुनकर आपका दिमाग भी ज़्यादा चक्रा गया होगा कि असल माजरा क्या है? चलिए आपको बताते हैं, देखिए दुबाई के पास आज के समय जितना भी सोना है, वह ये आफरीका के देश से स्म करी करता है, अब जाकर आपको धिरे-धिरे पूरी कहानी समझ में आ रही होगी, और आप जान पा रहे होगी कि युए अपने आपको कैसे सोने का बातसाफ बना पाया है, लेकिन कहानी सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं है, आफरीका में जहां पर सोने की माइनिंग होती है, वह पर काम कर रहे मजदूरों के उपर काफी अत्याच्यार किये जाते हैं यहाद की बच्चों का इस्तमाल करके भी उनसे ये काम करवाया जाता है और फिर यह सारा का सारा सोना वहां की ख़दानों से बिना रेजिस्टर करवाई योई लेकर आया जाता है इन ख़दानों में से निकला हुआ 80% सोना आराम से दुबाई पहुंच आता है आज के समय दुबाई इलीगल सोने की तसकरी के मावले में सबसे आगे पहुंच चुका है दुबाई में जितने भी जोलेरी आपको इनकी दुकानों में मिलेंगे वह सब के सब तसकरी करे हुए सोने से ही बनाये गए जहां पर यहां लोग तसकरी से लाए गए सोने को बड़े ही एडवांस तरीके से रिफाइन करते हैं और उनसे तरह तरह के गोल्ड प्रोड़क्ट बनाते हैं अब जो सोना यहां पर पहुंचता है उसमें ज्यादता सोना खराब क्वालिटी का भी होता है लगन फिर भी दु 2017 में दुबई में सोने का व्यापार 12.2 मैटरिक टन का था जी हां सही सुना आपने और यहां सारा सोना 11 कानोनी है जिसे खुले आम दुबई अपने मार्केट में बेज़ता है इससे हमाई या समझ में आता है कि लोग दुबई से भर-भर के सोने का व्यापार करते हैं और यहां से सोना लेकर अपने देश जाते हैं, हर किसी को एक अच्छी क्वालिटी का सोना पहनना पसंद है, और दुबाई का सोना उसे काफी रास भी आता है, लेकिन आप सोच रहे होगे कि दुबाई अपना इतना सारा पैसा गोल्ड और रिफाइन करने में लगाता है, लेकिन इसके बाद भी यहां पर सोना इतना सस्ता क्यों है, चलिए इस सवाल का भी जवाब हम आपको देते हैं, देखे दुबाई एक ऐसा देश है, जहां पर बाकी देशों की तरह सोने पर किसी भी तरह के टेक्स नहीं लगे हुए है, मतलब कि मार्केट में मौजूद जितना भ तरह के टेक्स लगाए जाते हैं, जिनमें जिएस्टी वेट और एकसाई ड्यूटी मौजूद हैं, यही वज़ा है कि भारत में मिलने वाले सोने की कीमत काफी ज़्यादा होती है, अब आपको हमें एक और खास बात बताते हैं, दुबाई में वेट की शुरुवात 2018 में कर किया जाता है, और अगर आप मौल भाव करके सोने की कीमत को कम कराने के कोशिश करेंगे, तो इंडिया की तरह आपको यहाँ पर डिसकाउंट नहीं मिलने वाला, अब जब हर एक स्टोर पर आपको सोने की एक जिसे कीमत मिलेगी, तब मौल भाव का कोई भी चांस नहीं रह जाएंगी, दुनिया भर के अलग-अलग डिजाइनर वाले सोने की जोलेरी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, जिसे देखने के बाद आपकी आँखें तो सच में फटी की फटी रह जानी है, दुनिया भर के बड़े-बड़े ब्रैंड से यहाँ पर आपको मारक का इस्तेमाल नहीं किया जा रहा तो दुबाई में उसके लिए सक्त कानून बनाया है जिसमें उस इंसान को दो करोड का जुर्माना और दो साल की सजा सुनाई जाती हैं यही वज़ा है कि सोने को लेकर दांदली बाजी के केस आपको दुबाई में नहीं देखने को मिलेंगे Authenticity के चलते भारत के अलावा यहां पर कई अलग-अलग देश भी अपना पैसा सोने में इन्वेस्ट करते हैं क्योंकि उन्हें यहां की सरकार के नियोमों पर काफी भरोसा हैं दुनिया के अलग-अलग देश पाकिस्तान, ओमान, बिर्टन, गनाडा जैसे देश दुबाई सोना खरीदने के लिए यहां पर आते हैं इनमें से भारत के लोग दुबाई से सोना खरीदने में सबसे आगे रहते हैं अब ऐसा इसलिए है क्योंकि भारत में हर एक शादी में सोने को काफी वैलू दी जाती है अगर आप दुबाई जाकर सोना लाना चाहते हैं तो आपको दुबाई से भारत ला सकती हैं लगिन उसकी कीमत एक लाग से ज्यादा नहीं होनी चाहिए अगर आपकी इच्छा इससे ज्यादा सोना खरीदने की हैं तो आपको कस्टम ड्यूटी देनी पड़ेगी आप कितने समय से दुबाई में रह रहे हैं या चीज भी काफी मैटर करत हैं अगर कोई भारती 6 महीने से भी ज्यादा दुबाई में रह रहा है तो वह एक किलो तक का गोल्ड कॉइन भारत ला सकता है जिसके लिए उसे साड़े बारा परसंट की स्पेसफाइड कस्टम ड्यूटी देनी पड़ेगी वहीं अगर गोल्ड कॉइन एक किलो से ज्याद कमपनिया काम करती हैं वाकई में दुबाई सिर्फ तेल का ही बाश्चा नहीं बलकि सोने का भी बाश्चा है आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना न भूले इसी तरह के और भी वीडियो को देखने के लिए आप हम कर सकते हैं क्योंकि हमारे चैनल पर मिलेगी आपको हर तरह की इन्फॉर्मेशन मिलते हैं अगले वीडियो में